वेलकम दोस्तों, एक और फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel take JCC पे। आज मैं आपके लेके एक और नया वीडियो। आज हम बात करेंगे C लैंग्वेज में अर्थमेटिक ऑपरेटर पे, ठीक है। सबसे पहले आपने हमारी साइट पे आ जाना है W tech J C C dot com पे। तो आपको ऐसा, तो आप हमारे आ जाओगे इस तरह से, आप आ जाएंगे tech Java coaching centre Mahilpur tech J C C website पे, टेक जे सी डॉट कॉम पे। तो उसके बाद आपने ऑपरेटर पे क्लिक करना है। ऑपरेटर पे आप क्लिक करोगे तो आपको operators मिलेंगे वहाँ पे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे Arithmetic Operator के बारे में, ठीक है। जो Arithmetic Operator हैं, plus minus multiplication division modulate, ठीक है। तो जो इसका प्रोग्राम है, <clears throat> सबसे पहले हैश इंक्लूड, ये हमारा प्लस का ऑपरेटर है, Addition का ऑपरेटर का प्रोग्राम है जी। Hash include studio dot H, studio dot H का मतलब क्या होता है, standard input output header files. Console conio का मतलब क्या होता है, console input output header file, ठीक है। हैश का मतलब क्या होता है, प्री प्रोसेस, सबसे पहले प्रोसेस कर, इंक्लूड कर, किसको इंक्लूड कर, स्टूडियो डॉट एच को, ठीक है। इसके हिसाब से उसके बाद फिर हैश, हैश, हैश का मतलब प्री प्रोसेस, सबसे पहले प्रोसेस कर, इंक्लूड कर, किसको इंक्लूड कर, शामिल कर प्रोग्राम में, तो conio dot H console input output header file को, ठीक है। उसके बाद वॉइड मेन स्टार्ट हो गया। कोई भी लैंग्वेज हो, जावा हो, सी प्लस प्लस हो, सी शार्प हो, C लैंग्वेज हो, कोई भी लैंग्वेज जिसमें वॉइड मेन होता है, तो प्रोग्राम हमारा कहाँ से शुरू होता है, प्रोग्राम हमारा मेन से ही शुरू होता है, ठीक है। प्रोग्राम कहीं और से कभी शुरू नहीं हो सकता, प्रोग्राम को, प्रोग्राम हमेशा मेन से ही स्टार्ट होता है, ठीक है। उसके सबसे पहले हमने ए वेरिएबल ले लिया, ए में एट वैल्यू ले स्टोर कर ली, उसके बाद बी में कितनी ट्वेल्व वैल्यू स्टोर कर ली, ए में एट, बी में ट्वेल्व, सी हमारा खाली है। उसके बाद क्लियर स्क्रीन, स्क्रीन को क्लियर कर दिया, ये बाद में देखेंगे उधर प्रैक्टिकल जब करेंगे। तो उसके बाद सी में हमें ए प्लस का भी जोड़ कर दिया, एक ए में एट वैल्यू, बी में कितनी वैल्यू ट्वेल्व वैल्यू, सी में ए और बी का प्लस करके इसमें सी में स्टोर कर दिया, कितना हो गया ट्वेंटी, ट्वेंटी को हमने प्रिंट कर दिया, ठीक है। परसेंट डी बारे में आप कुछ नहीं बताएंगे अभी, सी में जो भी आपकी वैल्यू होगी वो प्रिंट कर देगी, ठीक है। तो ये हमारा प्लस था कि दोनों का जोड़ करके सी में देता और सी को प्रिंट कर दिया। गेच अगर आउटपुट देखना चाहते हैं तो गेच लगाएंगे, ठीक है। अगर हम गेच के बिना आउटपुट देखना चाहते हैं तो उसके, उसके लिए हम क्या करना पड़ेगा, अल्टर प्लस एफ फाइव देखेंगे जब प्रोग्राम करेंगे, ठीक है। उसके बाद ये हमारा Subtraction का प्रोग्राम है, उस सेम हमने ए में एटीन वैल्यू ले ली, बी में ट्वेल्व, सी हमारा खाली, ठीक है। ए माइनस बी जितना भी आंसर सिक्स आ जाएगा, सिक्स सी में आएगा, सी को हमने प्रिंट करवा दिया, ठीक है। उसके बाद हमने जब मल्टीप्लाई कर लिया, मल्टी स्टार का सिंबल क्या होता है, मल्टीप्लाई, ए में थ्री वैल्यू, बी में ट्वेल्व, थर्टी सिक्स हो गया, छत्तीस हो गया, छत्तीस हम कितने स्टोर कर दिए कहाँ पे, C लैंग्वेज, सी वेरिएबल में, सी को जिसको प्रिंट करवा दिया, थर्टी सिक्स हमारा आंसर आ गया, आउटपुट आ गया, ठीक है। उसके बाद Division Operator, Division Operator भी सेम है, तो इसमें Division हो गया, ठीक है।
तो Division ऑपरेटर हो गया। तो उसके बाद अगर हम हमें पॉइंटा में आंसर चाहिए, जब हमें पॉइंटों में आंसर चाहिए तो हम कौन सा डाटा टाइप यूज़ करते हैं? फ्लोट, ठीक है। अगर हमें पॉइंटों में आंसर नहीं चाहिए तो हम क्या यूज़ करते हैं? इंट। तो अभी हम क्या यूज़ करते हैं? इंट यूज़ करते हैं। तो इसमें अब कोई पॉइंटों में आंसर नहीं आएगा तो सिंपल नो आंसर आएगा तो नो प्रिंट। अगर पॉइंटों में हमें आंसर चाहिए तो उसके लिए कौन सा डाटा टाइप यूज़ करेंगे? फ्लोट। और उसका फ्लोट का फॉर्मेट स्पेसिफायर क्या होगा? परसेंटेज एफ, ठीक है। परसेंटेज क्या होगा? एफ होगा, ठीक है। उसके बाद मॉडुलेट होता है। मॉडुलेट ऑपरेटर क्या काम करता है? जो रिमाइंडर बचता है, जो रिमाइंडर नीचे बचता है वो उसका आंसर होगा, ठीक है। हमने नाइनटीन नाइनटीन वैल्यू ले ली, उसके बी में फाइव ले ली, और जब इसका मॉडुलेट करेंगे तो आंसर कितना आएगा? फोर आएगा। नीचे कितना कितना रिमाइंडर बचेगा? फोर बचेगा। क्योंकि अगर तीन थ्री को हम, अगर हम इसके से Division करेंगे तो हमारा आंसर आंसर कितना आएगा? थ्री आएगा ऊपर, और जो नीचे बचेगा रिमाइंडर कितना बचेगा? चार। इसमें जो मॉडुलेट होगा उसमें आंसर कौन सा होता है? जो नीचे बचता है। नीचे कितना बचता है? फोर। फोर इसमें स्टोर हो जाएगा, फोर को हम प्रिंट करवा देंगे, ठीक है। तो जब मॉडुलेट ऑपरेटर होता है वो फ्लोट पे काम नहीं करता, ये एरर है, ठीक है। ये एक टेक्निकल पॉइंट है, ये एक इंटरव्यू का अच्छा आंसर है, ठीक है। जो फ्लोट, जो हमारा मॉडुलेट ऑपरेटर होता है वो फ्लोट पे काम नहीं करता, ठीक है। तो अब इसकी सभी के प्रोग्राम देखते हैं, ठीक है। ए में बारह, बी में थर्टी फोर, सी हमारा खाली, सी में हमने दे दी वैल्यू, ए और बी का जोड़ कर दिया और इसको प्रिंट करवा दिया, सी को प्रिंट करवा दिया और गेट। इसको कंपाइल करना है एफ नाइन से, रन करना है कंट्रोल एफ नाइन से, ठीक है। ये हमारी आउटपुट आ गई। अगर आप यूज़ नहीं करना चाहते, आपको कीबोर्ड तो माउस से करना चाहते हो, सबसे पहले कंपाइल पे क्लिक करेंगे, compile alt plus F nine लिखा हुआ है जहाँ पे, और फिर इसको रन कर देंगे, ठीक है। तो ये रन हो गया हमारा, डन, ठीक है। ये हमारा हो गया। उसके बाद आ, अगर हमने इसको क्या करना है, Subtraction करना है, तो जहाँ पे माइनस का सिंबल ला दो, ठीक है। कंपाइल कर दो इसको, लॉजी, तो एंटर मारा मैंने, उसको रन कर दो, alt plus control plus F nine, ये हमारी आउटपुट आ जाएगी, माइनस का आंसर, ठीक है। तो जहाँ पे हम वैल्यू बड़ी कर लेते हैं, ठीक है। अभी इसका रन करते हैं एफ नाइन, उसके बाद कंट्रोल एफ नाइन, ये देखो एट हो गया। मतलब अगर माइनस करना है तो ए की वैल्यू से बी को हमने सब्ट्रैक्ट कर दिया, मतलब ए की वैल्यू से बी की वैल्यू को माइनस कर दिया, जो आंसर आ गया सी में आ गया, सी को हमने प्रिंट कर दिया, ठीक है। तो ये हो गया हमारा। और उसके बाद इसी तरह मल्टीप्लाई हो जाएगा, उसको छोटी कर लेते हैं वैल्यू थोड़ी, ठीक है। हमारा मल्टीप्लाई का सिंबल क्या होता है? मल्टीप्लाई का सिंबल होता है स्टार, ठीक है, ठीक है। उसके बाद कंट्रोल एफ नाइन, ये आउटपुट आ गया, मल्टीप्लाई हो गया, ठीक है। तो उसके बाद हम इस पे वैल्यू ले लेते हैं, जहाँ पे जो तीन ही रहने देते हैं, ठीक ठीक है। तो अगर हम इससे Division करेंगे तो हमारा आंसर कितना आना चाहिए? तो Division कर दिया हमने, ये आ रहा है फोर है, क्योंकि हमारा आंसर पॉइंट मतलब कि पॉइंटों में आंसर आना चाहिए, four point four point three आना चाहिए कुछ समथिंग, है ना। तो अगर हमें पॉइंटों में आंसर चाहिए तो उसके लिए हमें क्या यूज़ करना पड़ेगा? फ्लोट यूज़ करना पड़ेगा। क्या यूज़ करना पड़ेगा? फ्लोट, ठीक है। तो उसका फॉर्मेट स्पेसिफाइड जो परसेंट डी लिखा हुआ है, परसेंट डी की जगह हम क्या लिखेंगे? परसेंटेज एफ। जो परसेंट डी होता है वो किसका होता है? वो होता है इंटीजर का। फ्लोट का फॉर्मेट फॉर्मेट स्पेसिफाइड क्या होता है? एफ, परसेंटेज एफ। अब ये जो हम हमें आंसर मिलेगा वो मिलेगा पॉइंटों में, ये देखो, ठीक है। ये पॉइंट के, ये पॉइंट, ये पॉइंट के छः स्थानों के जाता है, ठीक है, सिक्स प्लेस तक जाता है, ठीक है। तो सिक्स प्लेस तक जो पॉइंट, जो फ्लोट पे जो हमारा जो आंसर आता है वो पॉइंट के बाद कितने स्थान पे जाता है, कितनी प्लेस तक जाता है? सिक्स प्लेस तक, ठीक है। तो ये वाला जो सिक्स प्लेस तक, अपने पहले फाइव टाइम सिक्स, उसके बाद सेवन, ठीक है। ये हमारा है पॉइंट के बाद सिक्स प्लेस तक ये जाता है, हमारा हमारी वैल्यू जाती है, ठीक है। उसके बाद हमारा आ गया मॉडुलेट, ठीक है। मॉडुलेट क्या होता है? मॉडुलेट वो होता है कि जो आंसर जो नीचे बचता है, रिमाइंडर बचता है, वो वाला आंसर होता है, ठीक है। ये मॉडुलेट होता है, ठीक है। तो इंटीजर मॉडुलेट करेंगे तो आंसर कितना है हमारा, ठीक है। जो मॉडुलेट करके आंसर कितना आया? टू, ठीक है, टू आंसर आया, क्योंकि जो बाकी बचा, जो नीचे रिमाइंडर बचा वो आंसर होगा मॉडुलेट में, ठीक है। ये मॉडुलेट किस डाटा टाइप पे काम करता है? ये मॉडुलेट सिर्फ इंटीजर पे ही काम करता है। अगर इसको हमें फ्लोट पे काम करना चाहें, इसका इसको फ्लोट पर यूज़ करना चाहें अगर हमने मॉडुलेट डाटा टाइप को, तो तो क्या आएगा? एरर आएगी, ठीक है। एरर आ गई, जो can't perform illegal use of floating point, कि हम मॉडुलेट ऑपरेटर को फ्लोट पे यूज़ नहीं कर सकते। This is the interview question और this is the technical point, ठीक है। ये सिर्फ इंटीजर पे ही काम करता है, ठीक है। उसके बाद ये देखो, ठीक है, ये हो गया, कंट्रोल एफ नाइन, ठीक है। अगर एक चीज़ और, हम एक चीज़ और करते हैं, अभी इसको आपको scanf यूज़ करके दिखाते हैं, ठीक है। अगर हमने ब्लैक स्क्रीन पे वैल्यू देनी है, अगर हमने ब्लैंक स्क्रीन पे वैल्यू देनी है, उसके लिए हमें कौन सा function यूज़ करेंगे? उसके लिए यूज़ करेंगे scanf, ठीक है, परसेंटेज डी, ठीक है। हमने अगर ए की वैल्यू देनी है तो यहाँ पे ए लिख देंगे, अब परसेंटेज ए, ठीक है। उसी तरह scanf, ठीक, परसेंटेज डी, ठीक है। तो जहाँ पे हम लिख देंगे कि print F enter enter value of A ठीक है। उसके बाद इसी को हम कॉपी कर लेते हैं कंट्रोल इंसर्ट शिफ्ट इंसर्ट जी आपको अगर मालूम नहीं है कि कैसे कॉपी करना है, आप इससे पता लग जाएगा। अल्टर ई में प्रेस करूँगा, जहाँ पे ई एडिट पे क्लिक करूँगा, ये देखो कट कॉपी पेस्ट की शॉर्टकट की जहाँ पे लिखी हुई है, मैंने ये सिलेक्ट करके यूज़ की, ठीक है। तो अभी मैं इसको भी करता हूँ, ठीक है। तो न्यू लाइन लिखता हूँ जहाँ पे, न्यू लाइन आए, तो मैंने F9 किया, उसके बाद कंट्रोल F9 किया। ये ये हमारी जो स्क्रीन पर अभी फ्लैश कर रही है ना कर्सर, अभी वो वैल्यू मांग रहा है, ठीक है। हमने वैल्यू कोई भी दी, ये किस किस फंक्शन की वजह से मैंने इसको वैल्यू दी, मैंने इसको वैल्यू दी, मैंने इसको वैल्यू दी ए scanf की वजह से। जो इन्हें एट वैल्यू एंटर की, ये किस वेरिएबल में स्टोर होगा, वो ए वेरिएबल में स्टोर होगा, ठीक है। क्या क्या गड़बड़ी होगी, scanf, ठीक। ठीक है, जो रिमाइंडर का प्रोग्राम है, सबसे पहले मैंने आठ वैल्यू दी, उसके बाद मैंने दो वैल्यू दी, उसका रिमाइंडर दे दिया, मतलब रिमाइंडर निकल गया, जीरो बच गया, जीरो को चार से गया, मैं प्लस करता हूँ इसको, ठीक है। इसको मैंने किया प्लस, मैंने किया प्लस, ठीक है, कोई भी वैल्यू दी मैंने, एंटर लिखा, ये अभी दोनों वैल्यू को प्लस कर देगा। ये मतलब ये जो ब्लैक स्क्रीन पे जो वैल्यू दे रहे हैं किसकी वजह से दे रहे हैं, ये scanf की वजह से दे रहे हैं। अगर ठीक है, अगर आपने प्रिंट एफ लगाना लगाओ, ना लगाना लगा लगाओ, ठीक है, इसका कोई चक्कर नहीं है। मैंने इसका कमेंट बना दिया, कमेंट क्या होता है, नॉन एग्जीक्यूटिव स्टेटमेंट्स, ठीक है। ये देखो अभी मैं नहीं कुछ भी आ रहा, पर फिर भी वैल्यू एंटर करा है, तो वैल्यू एंटर किसकी वजह से हो रही है, scanf की वजह से, ठीक है। अगर गेच नहीं लगाते तो आउटपुट देखने के लिए हमें क्या कीबोर्ड से प्रेस करना पड़ेगा, अगर हम गेच नहीं लगाते तो आउटपुट देखने के लिए हमें कीबोर्ड से alt A L T alt plus इसके साथ क्या प्रेस करना पड़ेगा, एफ फाइव। अगर हम अब मतलब गेच नहीं लगाते तो हमारी आउटपुट देखने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, कीबोर्ड से ये और, और आउटपुट देखने के लिए हमें क्या देखना पड़ेगा, अल्टर प्लस एफ फाइव। अभी मैं कीबोर्ड से alter plus F five press कर रहा हूँ, ये देखो, मतलब आउटपुट देखनी है, आउटपुट गेच नहीं यूज़ कर रहे हो तो आपको क्या लगाना पड़ेगा, alter plus F five press करना पड़ेगा। क्लियर स्क्रीन का क्या मतलब होता है कि जो भी आपकी स्क्रीन पे पहले डाटा होगा वो ऐसे ही आ जाएगा, ठीक है। ये देखो पुराना डाटा ऐसे ही आ जाएगा, ये देखो पुराना डाटा, ठीक है, मतलब उसको रिमूव करना चाहते हो तो क्लियर स्क्रीन यूज़ करना ही पड़ेगा आपको, ठीक है। ये देखो पुराना डाटा ऐसे ही आ रहा है, हमारी स्क्रीन पे रश पै गया, ठीक है, बहुत सारे। अगर हम चाहते हैं कि हमारे जो पहला लिखा वो रिमूव हो जाए, उसके लिए हमें क्लियर स्क्रीन लगाना पड़ेगा, ठीक है। ये देखो रिमूव हो गया, ये काम किया किसने किया, क्लियर स्क्रीन ने, ठीक है। तो ये हमारे कुछ फंक्शन थे, प्रिंट एफ, scanf, ठीक है, Arithmetic Operator की है, मल्टीप्लाइकेशन, Division, ठीक है। तो अगर इसमें आपको कोई भी दिक्कत हो प्लीज़ कमेंट करके बता सकते हो। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आ रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे लाइक करना, शेयर करना, प्लीज़ कमेंट जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करना। Thanks for watching.